आप सभी को होली की हारदिक बढ़ाईए और शुब कामनाए आज के इस वीडियो में हम लोग होली खेलते समय कौन सी साउधानियों पे हमें ध्यान देना चाहिए क्योंकि होली के रंग खेलते समय हमें बहुत सी साउधानियों को ध्यान में रखना चाहिए जिनके बारे में हम आज के वीडियो में जानेंगे होली का तेवहार साल में एक बार आता है इसलिए लोग होली पूरे हर सो लास के साथ मनाते हैं लोग होली में एक दूसरे को रंग लगाते हैं और खुसियां बाटते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज के समय में मिलने वाले रंगों में ज्यादा तर हानिकारक केमिकल होता है जो हमारे सरीर और तवचा के लिए बहुत ही खतरनाक होता है इसलिए होली खेलते समय आपको कुछ साउधानिया जरूर बरतनी चाहिए ताकि आपकी होली अच्छी रंग खेलते समय हमें इन बातों का ध्यान होना चाहिए कि होली खेलते समय कभी भी केमिकल वाले रंगों का प्रयोग ना करें हो सके तो कोसिस करें हर्बल और नेच्रल करल खरीदें और किसी को अपने उपर केमिकल वाले रंग ना लगाने दें इससे आपकी तवचा हो सकती है यदि आपके सरीर में पहले से कोई चोट या घाव है तो कोसिस करें कि उस घाव तक रंग ना पहुंचे रंग में केमिकल होता है जो आपके घाव को और बढ़ा सकता है रंग खेलते समय एक बात और ध्यान रखें कि रंग किसी भी हालत में आपके मुह के अंदर न सकता है रंग खेलते समय एक और जरूरी बात ध्यान रखना जाहिए कि रंग कभी भी आखों में ना जाए आखे अनमोल होती है यदि केमिकल वाले रंग आपकी आखों में चले जाएंगे तो आपको बहुत सी प्रॉब्लम हो सकती है इसलिए रंगों से अपनी आखों को ब भी बात ध्यान नहीं रहेगी और आप नसे के चक्कर में अपने सरीर के साथ नुकसान कर बैठेंगे किसी भी व्यक्ति के मना करने पर उसे कभी भी जवरतस्ती रंग ना लगाएं हो सकता है उसके साथ कोई सारीरिक प्रॉब्लम हो जिसके कारण वह रंग लगवाने से मना कर रहा हो ऐसी इस्तिती में उस व्यक्ति को रंग ना लगाएं जब भी आप रंग खेलने जाएं तो कोशिस करें कि रंग खेलने से पहले अपने सरीर पर हलका तेल लगा लें ताकि जब आप रंग उतारने के लिए रंग धोने जाएं तो रंग आपके सरीर से आसानी से न खरीदें हमेशा नेचुरल और हर्बल रंगों का प्रियोग करें ग्रीस आयल गोबर कीचड पेंट इत्यादी से होली कभी ना खेलें होली खेलने के लिए नॉर्मल गुलाल का ही प्रियोग करें जबरदस्ती बड़े भुजुर्गों के उपर रंग ना लगाएं क्योंकि उ ज्यादा छोटे बच्चों को भी रंग ना लगाएं क्योंकि उनकी तवचा नर्म होती है ज्यादा रगणने से उनकी तवचा घिस जाती है जिससे उन्हें जलन हो सकती है इसलिए ज्यादा छोटे बच्चों को रंग ना लगाएं फ्रेंड्स यदि आप बताये गए तरी या मनाने का तेवहार है इसे हुर्दंग के साथ जोड करना देखें होली के दिन अपने माता पिता और बड़े बुजुर्गों का असिरवाद ले और बच्चों को इस नह दे और इसी तरह से खुशियां बाटते हुए अपने होली बनाए हमारी ओर से आपको होली की हार्दि बधायों सुपकामने